Hello friends, welcome to the channel Masters of Botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह और इस वीडियो में आज हम जानेंगे Ramachandran Plot के बारे, बारे में जो आपका एसोसिएटेड है प्रोटीन Secondary Structure से। तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, देखते हैं Ramachandran Plot क्या होता है। पहला चीज़ तो है आपको basic things to know to understand Ramachandran plot. Ramachandran कहाँ पे आता है, Ramachandran Plot का यूज़ क्या है, तो इसके लिए हम सबसे पहले जानेंगे कि प्रोटीन क्या है, उसका प्राइमरी, सेकेंडरी और tertiary structure. The primary structure of a protein is its linear sequence of amino acid. आपको पता है कि अमीनो एसिड आपने पढ़ा होगा, जो आपके 20-22 अमीनो एसिड्स होते हैं वही जो होता है मिल के प्रोटीन्स बनाते हैं। अमीनो एसिड्स के बीच में जो होता है पेप्टाइड बॉन्ड बनता है और जैसे कि आप यहाँ पे लीनियर सीक्वेंसेस देख सकते हैं, इसमें lysine, alanine, histidine, glycine, lysine, lysine, valine, leucine, glycine, alanine, ये सारे अमीनो एसिड्स हैं। ये जो है बीच में आपको इनके बीच में बॉन्डिंग दिख रही है, ये सारे पेप्टाइड बॉन्ड हैं और ऐसे ही ढेर सारे अमीनो एसिड जो है मिलके प्रोटीन बनाते हैं और ये जो अमीनो एसिड का सीक्वेंस है ये प्राइमरी सीक्वेंस कहलाता है। ओके, सेकेंड चीज़ क्या है, basic thing, the peptide bond has a rigid planar structure as a consequence of resonance interactions that give the peptide bond 40% double bond character. Okay, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ और जानना होगा, जो इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं वो रिजिड होता है, वो नॉर्मल पेप्टाइड बॉन्ड नहीं होते हैं। यहाँ पे रेजोनेंस इंटरेक्शंस की वजह से यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड जो होता है 40% डबल बॉन्ड का कैरेक्टर शो करता है, जो हम देखेंगे फिगर नंबर 1 में और फिगर नंबर 4 में। तो ये मैं आपको बेबी प्लानर स्ट्रक्चर आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में दिखाऊंगा। अभी आप इतना समझिए कि जो प्रोटीन होता है वो बना होता है अमीनो एसिड के आ, एक दूसरे से ज्वाइन होने से, और सेकंड इसको हम जो बॉन्डिंग है इसको पेप्टाइड बॉन्ड बोलते हैं, और जो पेप्टाइड बॉन्ड है उसका प्लानर स्ट्रक्चर होता है, मतलब वो एक ही प्लेन में रहता है क्योंकि वो डबल बॉन्ड का कैरेक्टर शो करता है। Third, the secondary structures of proteins include the regular polypeptide folding patterns such as helices, sheets and turn. अब ये जो आपका यहाँ पे अमीनो एसिड सीक्वेंस है, आपको पता है कि आप जब सेल में ट्रांसक्रिप्शन के बाद ट्रांसलेशन होता है, ट्रांसलेशन में ही आपको पता है अमीनो एसिड को जोड़ा जाता है पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू, और थाउजेंड बेस पेयर, बेस पेयर कह रहा हूँ, अमीनो एसिड सीक्वेंसेस को जोड़ के हम पॉलीपेप्टाइड बनाते हैं। अब ये जो पॉलीपेप्टाइड है ये केवल ऐसा अमीनो एसिड का चेंज ऐसा सेल में ही नहीं रहता, उसका प्रॉपर फोल्डिंग होता है, तब जो है वो प्रोटीन फंक्शन कर पाता है। तो ये जो सीक्वेंस है इसको हम प्राइमरी स्ट्रक्चर बोलते हैं, और जब फोल्डिंग होगी, फोल्डिंग वोल्डिंग करके सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनता है प्रोटीन का, फिर टर्शियरी स्ट्रक्चर बनता है, फिर ऐसे ऐसे करके टर्शरी और क्वार्टनरी स्ट्रक्चर बनता है। तो अलग अलग स्टेजेस हैं। अब जो आपका Ramachandran Plot आता है ये आता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स के लिए। ओके, तो मैं यहाँ पे आप, मैंने आपको यहाँ पे प्राइमरी स्ट्रक्चर के बारे में बताया और सेकेंडरी स्ट्रक्चर के बारे में नेक्स्ट स्लाइड में आप देखेंगे यही है जो आपका एमिनो एसिड का ये सीक्वेंस है। ये फोल्ड जब होता है तो आ, इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे अल्फा हेलिसेस बनाता है या बीटा सीट या टर्न बनाता है, ये सब सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स में आते हैं प्रोटीन के, इसके फोल्डिंग की वजह से। और जो आपका Ramachandran Plot है ये इन्हीं फोल्डिंग के लिए है, इन्हीं पे अप्लाई होता है। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। ये देखिए आपका आ, ये इमेज का सोर्स है, ये आपका हुआ एक एमिनो एसिड, जो आप एक एमिनो जैसे ग्लाइसिन, ल्यूसिन या कोई भी ले लें, उसका बेसिक स्ट्रक्चर आपका क्या होता है, यही होता है। यहाँ पे क्या होगा, ये देखिए सेंट्रल कार्बन है, ये सेंट्रल कार्बन से एक हाइड्रोजन जुड़ा होता है और फिर NH2 जुड़ा होता है, ये अमीन ग्रुप जिसको बोलते हैं। ये सेंट्रल में जो होता है इसको अल्फा कार्बन बोलते हैं और इस पर एक आर ग्रुप जुड़ा होता है। आपको पता है, आप बेसिक एमिनो एसिड आपने अगर पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक आर ग्रुप होता है जो वेरिएबल होता है, जिसकी वजह से जो एमिनो एसिड का डाइवर्सिटी है वो इसी आर ग्रुप की वजह से होती है, यही वेरिएबल होता है। बाकी सारी चीज़ें सारे एमिनो एसिड में सेम होती है। तो ये अल्फा कार्बन हो गया, यहाँ से एक एच जुड़ा है, ये अमीन ग्रुप एक हो गया, ये कार्बोक्सिल ग्रुप हो गया, ये फंक्शनल ग्रुप है, अमीन ग्रुप कार्बोक्सिल ग्रुप, ये फंक्शनल ग्रुप है, ये सी ओ ओ एच, ये कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया। ओके, अब ये तो एक एमिनो एसिड हो गया। ओके, अब ये जो एक से दो एमिनो एसिड जो मैं आपको बता रहा था कि पॉलीपेप्टाइड बनता है एमिनो एसिड से ही, वो कैसे बनता है पॉलीपेप्टाइड? एक एमिनो एसिड दूसरे एमिनो एसिड से ज्वाइन करता है पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू और फिर ऐसा ही क्या बनता है, डाईपेप्टाइड बनता है। ओके, यहाँ पे देखिए कि अपस्ट्रीम एमिनो एसिड है ये पहला वाला, इनके बीच में रिएक्शन होगा। ये देखिए इसका सी ओ ओ का ओ ओ सी ओ ओ एच का ओ एच पार्ट लेगा, इधर से एच पार्ट लेगा, ये निकल जाता है एच टू ओ के फॉर्म में। और ये डाउन स्ट्रीम एमिनो एसिड है, दूसरा एमिनो एसिड है इसका। तो दो एमिनो एसिड अगर आप पास में आते हैं तो एक का कार्बोक्सिलिक एसिड वाला फंक्शनल ग्रुप और दूसरे का अमीन ग्रुप रिएक्शन करते हैं, जहाँ पे डिहाइड्रेशन होता है, मतलब वहाँ पे वाटर का मॉलिक्यूल निकलता है और फिर ये जुड़ जाते हैं। अब देखिए आप इसको निकाल दीजिए, ये पहले एमिनो एसिड का सी ओ है और दूसरे का एन एच आ गया। ये ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं यही पेप्टाइड बॉन्ड है। ओके, और यही मैं आपको बता रहा था यहाँ पे ये क्या होता है पेप्टाइड बॉन्ड, ये रिजिड प्लानर स्ट्रक्चर होता है जिसका डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है। यहाँ पे आप देखिए ये क्या है, ये पेप्टाइड बॉन्ड मैंने आपको क्या बताया, सी ओ एन एच, ये आपका पेप्टाइड बॉन्ड स्ट्रक्चर है। ये देखिए सी ओ एन एच यहाँ पे है। जो मैंने आपको बोला कि ये डबल बॉन्ड का कैरेक्टर शो करता है, क्योंकि यहाँ पे ये देखिए डबल बॉन्ड कहाँ पे है, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, यहाँ एन एच है। अब ये जो डबल बॉन्ड है ये रेजोनेंस की वजह से ये सी एन की तरफ भी इसका वो रहता है। या यहाँ पे देखिए ये पॉजिटिव चार्ज शो करता है और इसका डबल बॉन्ड हट जाने से ये एक निगेटिव की तरीके से शो करता है, इसीलिए इसका कैरेक्टर जो है पार्शियल डबल बॉन्ड का होता है। और डबल बॉन्ड आपको पता है स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं। ओके, तो डबल बॉन्ड हो गया, पार्शियल डबल बॉन्ड का शो करता है ये, तो 40%, और इसीलिए ये रिजिड होता है। नेक्स्ट पे चलते हैं, ये बेसिक स्ट्रक्चर है आपको पता है। ये देखिए जो आपको बीड्स जो सारे दिख रहे हैं ये एमिनो एसिड है। जब बहुत लंबा आपका पॉलीपेप्टाइड चेन बनेगा जो आप बोलते हैं, वहाँ पे ये देखिए ये एक एमिनो एसिड, ये दूसरा एमिनो एसिड, एक दूसरे से ऐसे ही पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए रहते हैं। ये देखिए सारे एमिनो एसिड हैं, उनके बीच में ये सारे जो धागे की तरीके से आपको दिख रहा है ये सारे पेप्टाइड बॉन्ड है। ऐसे ही एमिनो एसिड एक दूसरे से जुड़ के कई सारे पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं, उनके थ्रू पॉलीपेप्टाइड चेन बनाते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये पॉलीपेप्टाइड चेन है, यही इसका प्रोटीन को आप बोलते हैं कि ये प्रोटीन का प्राइमरी स्ट्रक्चर है। और ये देखिए लास्ट में जैसे है, अगर ये इतने लास्ट के चार, अ, यहाँ पे मैग्नीफाई करके भी दिखाया गया है कि ये देखिए फिनोलिन हो सकता है, ये ल्यूसिन हो सकता है, ये, अ, सेरीन हो सकता है, ये सिस्टीन हो सकता है। और इसमें फर्दर फेनिलिन को भी इसने जूम करके दिखाया है कि ये देखिए यही स्ट्रक्चर है जो मैंने आपको बताया, बेसिक स्ट्रक्चर ये यहाँ पे एमिनो एसिड का। तो यही स्ट्रक्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक अल्फा कार्बन है और ये अमीन ग्रुप है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है यहाँ पे लगा हुआ है, एच बी है, आर ग्रुप है। तो ये बेसिक है एक एमिनो एसिड का, ठीक है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर हो गया। तो यहाँ तक आपको समझ में आया प्राइमरी पहले एमिनो एसिड, एमिनो एसिड से, अ, पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू कैसे एक दो एमिनो एसिड एक दूसरे से जुड़ते हैं और ऐसे ही सारे जुड़ के एक चेन बनाते हैं जिसको हम पॉलीपेप्टाइड चेन बोलते हैं, और यही प्रोटीन्स का प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है। और जो Ramachandran Plot जैसे है मैंने आपको बताया वो किससे जुड़ा हुआ है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर से। सेकेंडरी स्ट्रक्चर का यही मतलब है जब यही आपका जो पॉलीपेप्टाइड चेन है ये जो है अरेंज होगा, इसमें फोल्डिंग आती है। जैसे मान लीजिए कोई आपका ये पॉलीपेप्टाइड चेन है, उसका लेंथ कितना है, टेन थाउजेंड उसमें एमिनो एसिड्स हैं। तो मैंने आपको बताया कि सेल में वो वैसे ही नहीं रहते हैं, उनमें अपने आप जो है फोल्डिंग हो जाती है, लोकल फोल्डिंग होती है, ठीक है। और वो अल्फा और अल्फा हेलिक्स और बीटा शीट्स के फॉर्म में होता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे वही चीज़ है, वैलिन, हिस्टीन, थ्रीन, और यही मैंने आपको अभी ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ पे दिखाया था। यही जो है, यही जो है ऐसे ये देखिए एक हेलिक्स बनाता है, इसको लोकल फोल्डिंग बोलते हैं। लोकल फोल्डिंग का मतलब हो गया कि जो अल्फा हेलिक्स है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये अगर दस हज़ार एमिनो एसिड का बना हुआ है तो पूरा का पूरा अल्फा हेलिक्स ले लेगा, ऐसा नहीं है। कुछ पार्ट उसके अल्फा हेलिक्स ले लेते हैं, कुछ पार्ट उसके बीटा शीट ले लेते हैं। जैसे आप अगर किसी एंजाइम का स्ट्रक्चर आप ढूंढेंगे NET पे, विकिपीडिया एटसेट्रा पे, तो आपको दिखेगा कि वहाँ पे बीटा प्लीटेड शीट और अल्फा हेलिक्स दोनों होते हैं, ठीक है। तो दोनों हैं, तो वो लोकल फोल्डिंग है, ये लोकल फोल्डिंग है और इसी को हम सेकेंडरी स्ट्रक्चर बोलते हैं। ये यहाँ पे प्राइमरी स्ट्रक्चर था, अब ये ऐसे अल्फा हेलिक्स बनाता है, ये बीटा प्लेटेड शीट भी बना सकता है। ये देखिए, ये बीटा प्लेटेड शीट है। अब अल्फा हेलिक्स जो अल्फा हेलिक्स है और जो बीटा प्लेटेड शीट है, इसमें डिफरेंसेस क्या हैं। अल्फा हेलिक्स में आप देखेंगे कि ये जो आपका एमिनो एसिड था, यहाँ पे जो अमीन ग्रुप है, यहाँ पे ये एनएच ग्रुप था, वो सीओ, अगले सीओ अपने से कम से कम लगभग तीसरे या चौथे एमिनो एसिड से वो जुड़ा हुआ रहता है। उसका जो एच ग्रुप है वो दूसरे का ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, इसको हाइड्रोजन बॉन्डिंग बोलते हैं। जब ये एक ही एक ही उसमें होता है, एक ही दूसरे मतलब लगभग जैसे ये पहला एमिनो एसिड हो गया, इसके तीसरे या चौथे से ये जुड़ा रहेगा, तब वो अल्फा हेलिक्स बनाएगा। और बीटा प्लीटेड शीट कब बनेगा, जब यही एक जो ऐसे यहाँ पे गया हुआ है, ये दोबारा यहाँ पे लौटेगा, उसी के साइड से लौटता है, तो वहाँ भी यही एन, जो एन एन एच का एच है, ये दूसरे का सी ओ से रिएक्ट करके उनमें अल्फा अरे हाइड्रोजन बॉन्डेज बन, बॉन्ड्स जो है बनाएंगे। तो ये अल्फा हेलिक्स भी बना सकते हैं जब अपने में ही वो कॉइलिंग कर ले। जैसे आप वायर्स देखते हैं, वायर्स में मान लीजिए आप दो वायर यूजली एक दूसरे से लपेटे हुए रहते हैं, पर उसको हटा दीजिए, एक ही वायर आप देखेंगे तो वो जैसे एक ही वायरिंग का अगर कॉइलिंग रहे तो वो अल्फा हेलिक्स कहलाता है। पर यहाँ पे ऐसे ही दो आएंगे आपस में तो वो बीटा प्लेटेड शीट बनाएंगे। जैसे आप यहाँ पे स्ट्रक्चर में देखेंगे कि ये जो एन एच है, जैसे यहाँ पे ये एन एच है, ये एक दूसरे एमिनो एसिड का उसी चेन में दूसरे एमिनो एसिड का यहाँ पे जो कार्बोक्सिलिक का ओ रहता है, इससे हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है। अगर खुद ही चेन में करता है तो अल्फा हेलिक्स बनाता है। अगर जैसे मान लीजिए ये दूसरा उसी मतलब चेन है और उसी चेन का दूसरे कुछ एंड पे जाके उस फिर वो लौटेगा चेन, और फिर जब दो चेन के बीच में ये एक दूसरे से जुड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे ये एन एच है, ये मान लीजिए यही चेन यहाँ पे दोबारा लौटा है, तो इसे सी ओ से रिएक्ट कर सकता है। ऐसे में आपका बीटा प्लेटेड शीट मिलेगा। तो ये मैंने आपको ओवरव्यू बता रहा हूँ। ये आपका प्राइमरी स्ट्रक्चर हो गया। इनको अब अल्फा हेलिक्स को और बीटा प्लेटेड शीट को हम इन्हें ही सेकेंडरी स्ट्रक्चर बोलते हैं। यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। मैंने आपको बताया जब खुद ही कॉइल्ड होगा तो अल्फा हेलिक्स बनाएगा, जब उसी चेन का दो आ, दो जो है पार्ट आपस में रिएक्ट करते हैं तो वो बीटा प्लेटेड शीट बनाते हैं। और जो आपका Ramachandran Plot है इसी से एसोसिएटेड है सेकेंडरी स्ट्रक्चर से, कि ये कैसे होता है, क्यों और कोई स्ट्रक्चर नहीं बना देता, क्यों अल्फा हेलिक्स ही बनता है, क्यों बीटा प्लेटेड शीट ही बनता है। अब आप अल्फा हेलिक्स भी देखेंगे, इसका कॉइलिंग या तो लेफ्ट हैंड साइड रहता है या तो राइट हैंड साइड होता है, तो ऐसा क्यों होता है और कोई स्ट्रक्चर क्यों नहीं बनता है, इसको जो है Ramachandran ने बताया था Ramachandran Plot के माध्यम से। इसके लिए आपको जानना पड़ेगा कुछ टर्म्स हैं साई और फाई, ठीक है। अब आप इसको ध्यान से देखिए, इसको स्ट्रक्चर को समझिए। अगर आप इसके स्ट्रक्चर को नहीं समझेंगे तो आपको Ramachandran Plot भी नहीं समझ में आएगा, या तो टॉर्शन एंगल एक होता है चीज़, वो भी नहीं समझ में आएगा। अब आप ध्यान दीजिए, ये एमिनो एसिड का चेन ही है, ठीक। और यहाँ पे ये जो प्लानर आपको दिख रहा है, ये जो प्लेन है, ये क्या है? ये पेप्टाइड बॉन्ड है आपका। कैसे आप पहचानेंगे? देखिए पेप्टाइड बॉन्ड का ये सीओ आपको दिख रहा है, ओके। एक का ये देखिए अल्फा कार्बन है यहाँ पे, अल्फा कार्बन का क्या है? सीओ, सी जुड़ा है किससे? एन से। और यहाँ पे ये देखिए दूसरा अल्फा कार्बन है, ठीक है, ये दूसरा कार्बन, ये दूसरे एमिनो एसिड का कार्बन, और इनके बीच में मैंने आपको बोला सीओ और एनएच आपस में जुड़े हुए रहते हैं, ठीक। यहाँ पे आप ये स्ट्रक्चर देखिए, आ, ये देखिए पेप्टाइड बॉन्ड में ये क्या है? ये अल्फा कार्बन हो गया, अल्फा कार्बन से जुड़ा है एन, और यहाँ पे दूसरे एमिनो एसिड का अल्फा कार्बन है, इससे जुड़ा है सी। इनके बीच में मैंने आपको बोला जो ये है, ये ऐसा स्ट्रक्चर, यही पेप्टाइड बॉन्ड है और ये प्लानर होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखिए अल्फा कार्बन, इससे जुड़ा सी, और ये इसका दूसरे के एन से ये जुड़ा हुआ होता है। और ये जो स्ट्रक्चर होता है यही पार्शियल डबल बॉन्ड का कैरेक्टर शो करता है यहाँ पे, ठीक है। आ, ये देखिए यहाँ पे जो मैंने बताया सी और एन के बीच में double bond, partial double bond का कैरेक्टर होता है। तो अब ये जो प्लेन रहता है ये रिजिड होता है, मतलब ये जो एन और सी के बीच का बॉन्ड है ये आप इसमें मतलब टॉर्शन नहीं होता बिल्कुल, मतलब ये जिसी प्लेन, जिस प्लेन में है उसी प्लेन में ये रहेगा, इसके बॉन्डिंग के बीच में टॉर्शन नहीं होता है, मतलब आप उसको टेढ़ा मेढ़ा नहीं कर सकते हैं। जबकि ये जो अल्फा कार्बन के दोनों साइड बॉन्ड होते हैं ये जो है इनमें टॉर्शन हो सकता है, ठीक। अब देखिए ये दूसरा कार्बन हुआ, अब ये कार्बन से क्या हुआ आप देखेंगे अल्फा कार्बन हुआ, ये अल्फा कार्बन से फिर फिर सी जुड़ा रहेगा, और फिर ये सी जो होता है दूसरे एमिनो एसिड, ये देखिए दूसरे एमिनो एसिड का अल्फा कार्बन इसके एन से जुड़ा रहेगा। ये जो ग्रीन कलर का प्लेन है यही तुम्हारा पेप्टाइड बॉन्ड है, ओके। और ये पेप्टाइड बॉन्ड, ये पेप्टाइड बॉन्ड, ये प्लानर स्ट्रक्चर है, और इनके ये जो है, ये जो कार्बन से जुड़ा हुआ है ये, ये एक दूसरे के उसमें घूम सकते हैं, मतलब ये प्लानर स्ट्रक्चर और ये प्लानर स्ट्रक्चर आप इसको टेढ़ा मेढ़ा कर सकते हैं, ठीक है। ये उसको उधर से घुमा के, इसको इधर से घुमा के, क्योंकि जो इनके बीच के बॉन्ड हैं उनमें टॉर्शन हो सकता है। तो ध्यान दीजिए, एमिनो एसिड का स्ट्रक्चर साथ में रखिए और इसको साथ में रखिए, पेपर पे लिखिए आपकी पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ पे बना है। जो पेप्टाइड बॉन्ड वाला स्ट्रक्चर है वो रिजिड प्लेन में रहता है, ऐसे ही दूसरे का पेप्टाइड बॉन्ड वो रिजिड प्लेन में रहेगा। टॉर्शन केवल यही पॉसिबल है। अब एक चीज टर्म आता है यहाँ पे, साई और फाई का। ये देखिए, the only reasonable, reasonably free movements are rotations around carbon alpha से एन के बीच में जो होता है, जैसे ये कार्बन अल्फा हो गया, एन के बीच में, ठीक है, कार्बन अल्फा और एन के बीच में रोटेशन हो सकता है, और कार्बन अल्फा और ये जो दूसरा सी है, जो इससे जुड़ा हुआ सी है, इसके बीच में रोटेशन हो सकता है। अब इसको नाम दिया गया है, जो कार अल्फा कार्बन और एन वाला बॉन्डिंग है, इसको हम क्या कहते हैं, सा-, अ, फाई बोलते हैं, इसको हम फाई बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं, अल्फा कार्बन और सी वाले के बीच के जो बॉन्ड है उसको हम फाई, अ, साई बोलते हैं। इसको आप याद भी कर सकते हैं, सी एन फाई, जब दो बार सी सी है, सी सी साई, लेकिन नाम मिलता है सी सी साई, ठीक है, ये एक ही जैसा है, तो आप इसको रिमेंबर कर लीजिए, C C psi, C N phi, तो आपको आपका अदर हो गया, उससे आप याद, तो सी सी साई, सी सी साई से आप याद रखिए कार्बन अल्फा और सी बॉन्ड, इन कार्बन अल्फा और सी के बीच में जो बॉन्ड है उसको हम क्या बोलते हैं, साई, और कार्बन अल्फा एन के बीच में जो बॉन्ड है उसको हम फाई बोलते हैं। अब यहाँ इन दोनों के बीच में रोटेशन हो सकता है, रोटेशन प्लेन भी यहाँ पे दिखाया गया है, ये देखिए यहाँ पे आप, अ, फाई देख सकते हैं। फाई क्या है, मैंने आपको बोला सी अल्फा कार्बन, ये देखिए आर ग्रुप जो जुड़ा होता है अल्फा कार्बन से ही जुड़ा होता है, अगर आपको अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर याद हो तो वही है, ये दूसरे, अ, एन से जुड़ा रहेगा। तो अल्फा कार्बन और एन के बीच में मैंने आपको क्या बताया कि ये कौन सा है, फाई, और यहाँ पे दूसरे में आप देखेंगे ये क्या है, ये अल्फा कार्बन हो गया और ये आपका अल्फा कार्बन, ये आपका कार्बन हो गया। कार्बन कार्बन के बीच का क्या हो गया, जो एंगल है वो, अ, रोटेशनल एंगल, उसको हम क्या बोलेंगे, साई बोलेंगे। तो ये साई हो गया, ये फाई हो गया, यहीं पे रोटेशन हो सकता है, मतलब ये उधर प्लेन में जा सकता है, ये इस इधर भी मुड़ सकता है। ये जो फाई वाला है, इनके बीच में जब रोटेशन होगा, ये जो बॉन्ड है, ये जो मैं दिखा रहा हूँ, ये बॉन्ड रोटेट होके इधर रोटेट हो सकता है, उधर रोटेट हो सकता है। ऐसे इधर साइड वाला बॉन्ड, ये जो इधर आपको दिखाया गया है, ये साई बॉन्ड है, ये भी इधर उधर अपने रोटेट कर सकता है। ये देखिए इसमें रोटेशन बना हुआ है। अब ये, ये रोटेशन जो है 180 डिग्री तक हो सकता है, दोनों 180 डिग्री मूव कर सकते हैं, ठीक। अब आते हैं नेक्स्ट पे, ये आपका प्राइमरी, ये अमीनो एसिड हो गया, ये प्राइमरी स्ट्रक्चर हो गया, ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर हो गया। ये मैंने आपको, अ, साई और फाई को का भी बता दिया कि सी एन के बीच के बॉन्डिंग को हम क्या बोल, सी एन के बीच के बॉन्डिंग को फाई बोलते हैं, सी सी के बीच के बॉन्डिंग को साई बोलते हैं। अब देखिए Ramachandran Plot क्या है। जी एन Ramachandran एक थे, उन्होंने क्या किया, कंप्यूटर मॉडल प्रपोज किया स्मॉल पेप्टाइड के लिए। उन्होंने देखा कि ये जो, अ, फाई और साई का टॉर्शन एंगल है ये कितना, अ, होता है, अ, अल्फा हेलिसेस में और बीटा हेलिसेस में, ठीक है। और फिर उन्होंने एक चार्ट ये ऐसा प्रपोज किया plot, With his results he created what is known as the Ramachandran plot. उन्होंने Ramachandran Plot क्रिएट किया which graphically displays the overlap region of the most favourable phi and psi torsion angle. अब इन्होंने इस plot में बताया है कि फेवरेबल जो है साई और फाई के जो टॉर्शन एंगल है वो क्या हो सकते हैं, मतलब फाई कितना रोटेट कर सकता है और साई कितना रोटेट कर सकता है, दोनों के रोटेशन को उन्होंने बताया है plot में। तब अल्फा हेलिक्स कब बनेगा, अल्फा हेलिक्स में भी लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स कब बनेगा और राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स कब बनेगा। वैसे बीटा प्लेटेड शीट कब बनेगा, बीटा प्लेटेड शीट भी दो टाइप का होता है, एक पैरेलल वाला एक एंटी पैरेलल वाला, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने ये देखिए बताया, ये plot रखा उन्होंने, यह देखिए बीच में जीरो है, यहाँ पे आप जिसे आप एक्स और वाई एक्सिस बनाते हैं तो यहाँ पे उन्होंने ज़ीरो रखा। और ये देखिए आप, अब इसके पास पॉसिबिलिटी क्या है, ये देखिए यहाँ पे ये साई वाला है, साई का मतलब हो गया सीसी, कार्बन अल्फा और कार्बन के बीच में जो बॉन्ड है उसको हम साई बोलेंगे। और ये बॉन्ड ज़ीरो से प्लस वन हंड्रेड एट्टी जो है डिग्री मूव कर सकता है पॉजिटिव, और ये निगेटिव भी मूव कर सकता है। वैसे ही इधर आ, ये फाई वाला है, फाई का टार्शन एंगल है, ये भी ज़ीरो से माइनस में जा सकता है, माइनस एट्टी तक, और प्लस वन हंड्रेड एट्टी तक जा सकता है। अब उन्होंने इस plot में ये बताया, ये देखिए जो इधर है, अगर ये फाई का रोटेशन अगर आप जाएंगे इधर प्लस में, फाई का रोटेशन अगर प्लस में जाते हैं और साई माइनस में रहता है तो ये कहाँ पे पड़ेगा, देखिए आप इधर जाइए, ये देखिए ये ज़ीरो हो गया फाई का, प्लस में जाएंगे तो इस plot में पड़ेगा, और इधर इधर ये साई का वैल्यू इधर माइनस में पड़ेगा, तब आप ये वाले plot में आएंगे। और ये वाले plot में जो है, जो अल्फा हेलिक्स या बीटा प्लेटेड शीट है, यहाँ पे पॉसिबल ही नहीं है रोटेशन। रोटेशन क्यों नहीं पॉसिबल है, फेवरेबल नहीं है रोटेशन। अगर आप रोटेशन करेंगे वहाँ पे आप देखेंगे एमिनो एसिड में जो उनका ऑक्सीजन वगैरह है वो एक दूसरे को अपोज करने लगते हैं, ठीक है, मतलब हिंड्रेंस आता है उसमें, इस तरह की हिंड्रेंस आता है, ये पॉसिबल ही नहीं है। वहाँ पे जो चार्जेस होते हैं, जैसे ऑक्सीजन है आपका, नाइट्रोजन एटम है, उसकी वजह से ये डिसफेवर्ड है। तो यहाँ पे ऐसा आपको नहीं मिलेगा अल्फा और बीटा हेलिसेस में, या जो भी प्राइमरी स्ट्रक्चर है उसमें ये जो एंगल है कि आपका फाइव पॉजिटिव रहे ज़ीरो से 180 तक, और साई जो उसका उसी जहाँ पे एमिनो एसिड आप देख रहे हैं जो एक दूसरे से जुड़ा है, ठीक है, वहाँ पे ये पॉसिबल ही नहीं है कि आपको मिलेगा कि साई निगेटिव में रहे। साई का मतलब सी, कार्बन अल्फा और सी के बीच का बॉन्ड और कार्बन अल्फा और एन के बीच का बॉन्ड, दोनों साइड ऐसा पॉसिबिलिटी हो ही नहीं सकता कि आपको साई वाला माइनस में मिले और ये फाई वाला पॉजिटिव में मिले, ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं है, ये डिसफेवर्ड रीजन है, ठीक है।
ये, ये देखिए स्टेरिक इनहेरिटेंस यहाँ पे दिखाया गया है हिंड्रेंस। ओके, अब आते हैं इधर। इधर अब आप आएंगे, कह रहा है कि फाई का पॉसिबल है रोटेशन कि ये माइनस में हो और साई का रोटेशन भी माइनस में हो। जब साई और फाई दोनों का रोटेशन माइनस में होता है, ध्यान दीजिए, जब दोनों का रोटेशन माइनस में होता है तब जो प्राइमरी स्ट्रक्चर है अमीनो एसिड्स का वो सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या बनाता है, अल्फा हेलिक्स, जिसका coiling right handed, right handed, handed होता है कॉइलिंग उसका। ओके, अब यहाँ पे आप देखेंगे अगर साई का वैल्यू यहाँ पे पॉसिबल कब है, फाई का वैल्यू कब होगा, फाई का वैल्यू पॉजिटिव रहे और साई का वैल्यू भी पॉजिटिव रहे, उस टाइम पे आप देखेंगे ये पॉसिबल है। फा-, फाई का वैल्यू पॉजिटिव हो और साई का वैल्यू निगेटिव हो, ऐसा नहीं हो सकता। मतलब इसमें निगेटिव, अ, रोटेशन हो, इसमें पॉजिटिव रोटेशन हो, ये पॉसिबल नहीं है, ये डिसफेवर्ड है। लेकिन दोनों में पॉजिटिव हो ये फेवर है। और आप जब दोनों में, अ, रोटेशन देखेंगे, पॉजिटिव रोटेशन देखेंगे, उस समय लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स बनता है, ठीक है, जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनेगा। और ये देखिए जो रीजन यहाँ पे ग्रीन है, ये देखिए यहाँ पे जो डार्क ग्रीन रीजन है ये हाईली फेवर्ड रीजन है, और जो लेस ग्रीन रीजन है ये लिटिल फेवर्ड रीजन्स हैं, और जहाँ पे पूरा केवल वाइट ही वाइट है वो अनफेवरेबल है, डिसफेवर्ड है रीजन्स हैं। तो अगर alpha, left handed alpha helix बन, बन, बनता है तो आप इसके सीधे पे इस पे आप आइए, इस plot पे देखेंगे ये करीब नाइन्टी, थर्टी टू नाइन्टी ये, अ, प्लस में जा सकता है, ठीक है, तीन से लेके नब्बे तक ये पॉजिटिव जा सकता है। उस समय जो फाई का वैल्यू होगा वो करीब साठ रहेगा, पचास साठ रहेगा, इधर पचास साठ पॉजिटिव में, तब लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स बनेगा। ऐसे ही यहाँ पे जो है राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स कब बनेगा, जब फाई का वैल्यू यहाँ पे देखिए माइनस में रहे, साठ से लेके एक सौ अस्सी तक रहे, लेकिन मोस्ट फेवर इसमें फेवरेबल रीजन क्या होगा, जब फाई का वैल्यू साठ से माइनस एक सौ अस्सी तक रहे और साई का वैल्यू कितना रहे, ये करीब यहाँ से आप देखेंगे तीस से लेके अस्सी, माइनस अस्सी तक का वैल्यू रहे, ये हाईली फेवर्ड है। आ, इस, इसमें अगर ये रोटेशन रहता है तब वो राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स बनाता है। तो ये लेफ्ट हैंडेड, अ, अल्फा हेलिक्स और राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स हो गया। अब आपको पता है एक दूसरा है बीटा प्लेटेड शीट भी बनता है, उसके लिए क्या होगा, ये तीन plot में नहीं केवल इसमें पॉसिबल है। जब फाई का वैल्यू क्या रहे, आप यहाँ पे देखेंगे करीब माइनस सत्तर से लेके, अ, माइनस एक सौ अस्सी तक का रहे फाई का वैल्यू, और इधर साई का आप देखेंगे वैल्यू कितना होना चाहिए, साई का वैल्यू इधर दस बीस से स्टार्ट होता है एक सौ अस्सी तक, फेवर्ड है। लेकिन हाईली फेवर्ड कब रहेगा कि आपका साई का वैल्यू माइनस साठ से करीब यहाँ पे आप आएंगे तो 160 वाट तक रहे, और जो साई का वैल्यू है ये आप आएंगे यहाँ पे करीब 90 से लेके, अ, 170 तक का जो वैल्यू है यहाँ पे आपको बीटा प्लीटेड सीड मिलेंगी। लेकिन अब देखिए बीटा प्लीटेड सीड जो होती हैं ये दो टाइप की होती हैं, एक पैरेलल, तो ये जहाँ पे एरोज अप है दोनों तो ये पैरेलल हो गया, जहाँ पे एक अप एंड डाउन है वो एंटी पैरेलल हो गया। तब आप देखेंगे जो फाई का वैल्यू है ये माइनस सेवेंटी से लेके, अ, यहाँ पे माइनस, अ, वन हंड्रेड सिक्सटी विक्ट्री तक तो फेवर करेगा बीटा प्लीटेड सीड का, लेकिन, अ, साई का वैल्यू यहाँ पे देखिए 90 से लेके करीब 120 तक अगर रहता है तब ये बीटा पैरेलल सीट्स बनाता है। वहीं अगर 120 से लेके 160 वाट के करीब या यहाँ पे और 170 में रहेगा तब ये बीटा एंटी पैरेलल शीट बनाता है। यही Ramachandran का प्रपोज्ड मॉडल था। उन्होंने ये टॉर्शन एंगल को बताया कि साई फाई का वैल्यू कितना रहेगा alpha helix, left handed alpha helix, right handed alpha helix के लिए और बीटा प्लेटेड शीट के लिए। बीटा प्लेटेड शीट में भी एंटी पैरेलल और पैरेलल। ऐसे ही आपके जो नॉर्मल प्रोटीन होते हैं जैसे कोलेजन हो गए, हीमोग्लोबिन हो गए, उसमें क्या पॉसिबिलिटी है अगर आपको कोई सीक्वेंस दे दिया जाए अमीनो एसिड का और बताया जाए, सीक्वेंस से नहीं मतलब है, मेनली टॉर्शन एंगल से आपको बताया जाए कि फाई का वैल्यू ये है, साई का वैल्यू ये है, तो आप बताइए, अ, फेवर्ड रीजन क्या होगा या फेवर्ड सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या होगा। तो आपको ऐसे डिवाइस करना होगा। वैल्यूज ऐसे जो क्वेश्चंस आते हैं इस पे ऐसे ही आते हैं कि साई का वैल्यू और फाई का वैल्यू दिया रहता है, पॉसिबल आपसे पूछता है कि जो बनेगा सेकेंडरी स्ट्रक्चर वो क्या बनेगा, left handed alpha helix, right handed alpha helix, beta, uh, sheet बनेगा पैरेलल या बीटा शीट एंटी पैरेलल बनेगा, या जो वैल्यूज़ दिए गए हैं वह वो डिसफेवर्ड वैल्यूज़ हैं, वहाँ पे सेकेंडरी स्ट्रक्चर नहीं फॉर्म होगा। यही है आपका पूरा Ramachandran Plot. मैंने आपको, अ, स्टार्टिंग में बताया अमीनो एसिड के बारे में, अमीनो एसिड कैसे जुड़ता है पेप्टाइड बॉन्ड बना के, पॉलीपेप्टाइड बनाता है। पॉलीपेप्टाइड में जो, अ, सीक्वेंसेस रहते हैं हमारे सेल में ऐसे नहीं रहते, उसका फर्दर फोल्डिंग होता है। सेकेंडरी स्ट्रक्चर वो अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लेटेड शीट बनाता है। अल्फा हेलिक्स भी मैंने आपको बताया राइट हैंडेड कॉइलिंग हो सकता है या लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग हो सकता है। वैसे ये बीटा प्लेटेड शीट जो होता है आप पढ़ेंगे वो पैरेलल या तो एंटी पैरेलल हो सकता है। और ये टॉर्शन एंगल मैंने आपको बताया C C psi C N phi ये यहाँ पे है। बाकी जो होता है वो प्लानर स्ट्रक्चर होता है डबल बॉन्डिंग की वजह से, जो पार्शियल डबल बॉन्डिंग कैरेक्टर होता है उसकी वजह से इनके बीच में जो पेप्टाइड बॉन्ड है वहाँ पे टॉर्शन पॉसिबल नहीं है। तो जो इसके वजह से जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनते हैं उसका जो टॉर्शन उसमें होता है, आपको पता है कॉइलिंग के लिए टॉर्शन होना होगा ना, टॉर्शन तो होगा ही, अगर एकदम सीधा रहेगा तब तो वो, अ, हेलिक्स ही नहीं बना पाएगा, हेलिसेस नहीं बना पाएगा। तो जो इसको हेलिसेस बनाने हैं अल्फा हेलिसेस, तो वहाँ पे टॉर्शन होना ज़रूरी है। और टॉर्शन जब रहेगा तब आप बता प्रिडिक्ट कर सकते हैं आप कि वो क्या बनाएगा। यही जो है Ramachandran Plot ने कंप्यूटर बेस्ड मॉडल करके ये प्लॉट बताया था, यही है Ramachandran Plot और ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर से रिलेटेड है। इसके बाद प्रोटीन्स जाती हैं, टर्सरी स्ट्रक्चर्स भी बनाती हैं। अल्फा, जैसे आपको मैंने बताया ना कि कोई दस हज़ार एमिनो एसिड का बना हुआ पॉलीपेप्टाइड है, तो ये सब सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या है, ये लोकल फोल्डिंग्स है। कभी आपको मिलेगा कि मान लीजिए एक हज़ार, दो हज़ार, मान लीजिए दस हज़ार एमिनो एसिड लॉन्ग पॉलीपेप्टाइड है आपका, उसमें से एक हज़ार जो है मिलके अल्फा हेलिसेस बना लिए, या मैं ऐसे एग्जांपल देके बता रहा हूँ, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता अल्फा हेलिसेस कितने, कितना लॉन्ग हो सकता है। तो ऐसे मान लीजिए एग्जांपल आधा ये बना लिया, आधा बीटा प्लेटेड शीट बना लिया, उसमें टर्न्स वर्न्स भी आते हैं इनके बीच में, जैसे ये देखिए आप, ये टर्न है, ठीक है, लूप इसे बोलते हैं, तो ये सब हो गए लूप टर्न्स, ये भी सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स में आते हैं। इसके बाद ये जो होगा फिर आपस में ये फोल्डिंग अल्फा हेलिसेस ये सारे करके टर्शरी स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो वो फंक्शनल भी होते हैं, वही फंक्शनल फॉर्म होते हैं पॉलीपेप्टाइड का। और फिर एक से ज़्यादा जब पॉलीपेप्टाइड आपस में जुड़ते हैं तो वो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर भी बनाते हैं। तो सारा कुछ रिलेटेड था, आपने पढ़ा किससे, amino acid, amino acid to protein, protein primary structure, secondary structure, tertiary structure and quaternary structure. And यहाँ पे सेकेंडरी स्ट्रक्चर से रिलेटेड आपका Ramachandran Plot है, जिस पे बेस्ड आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। मेन चीज़ है क्वेश्चन सॉल्व करना। मैं इस वीडियो के कमेंट में ही कुछ क्वेश्चंस डाल देता हूँ, इसके बेसिस पे आप उसको सॉल्व करके देखिए। ओके, तो thank you so much, thank you for watching this video. ये आप वीडियो देख रहे थे आपके चैनल Masters of Botany पे, सब्सक्राइब कीजिए आज ही ऐसे ही यूज़फुल लेक्चर्स डेली पाने के लिए, या जब भी मैं कोई वीडियोस डालता हूँ आपके पास उसका जाएगा नोटिफिकेशन, जिससे आपका, आपसे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा इस चैनल का। ओके, चलता हूँ मैं, once again thank you so much.